तो दोस्तों, इस बार जो भर्ती आई हुई है आपकी पाँच सौ इकहत्तर पदों पर प्रवक्ता की, वो आपकी बिना इंटरव्यू की परीक्षा होगी, यानी कि आपके जो है इंटरव्यू यहाँ पर नहीं लिया जाएगा, आप जो है सीधे सीधे प्रवक्ता शिक्षक यहाँ पर बन सकते हैं। काफ़ी लोग कंफ्यूज कर रहे हैं कि पेपर दो होने हैं या एक होना है, उसको लेकर पूरी जो कहानी है वो आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा, इसकी रियलिटी क्या है और यहाँ पर जो नोटिफिकेशन छप के आया है उस पर हम बात करेंगे क्या कहा गया है और सिलेबस जो है आपको कैसे डाउनलोड करना है ये भी बताएंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड में जो यहाँ पर लेक्चरर की पोस्ट आई हुई है पाँच सौ इकहत्तर पदों पर। इसमें काफ़ी ज़्यादा डाउट्स हैं, सभी के मैं डाउट्स यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में। काफ़ी लोग जो है कमेंट कर रहे हैं कि पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड, दो पेपर होने हैं, दोनों पेपर होंगे या फर्स्ट वाला पेपर नहीं होगा या सेकंड पेपर ही होगा, तो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा या नहीं होगा, रिटन टेस्ट होगा सिर्फ डायरेक्टली, ये काफ़ी बड़ा सवाल है। और यहाँ पर जो है मैं सारी चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ विद प्रूफ के साथ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर सिलेबस नहीं पता है तो आप जो सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी लोग जो सिलेबस के बारे में पूछ रहे थे कि लिंक दीजिए, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको U K P S C dot G O V dot in यहाँ पर आना है। आने के बाद से इस तरह से आपको यहाँ पर पेज खुल जाएगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सिलेबस साइड में। तो यहाँ पर सिलेबस में क्लिक करना होगा आपको, यहाँ से जो है आपको सिलेबस मिल जाएगा। दो सिलेबस होंगे, एक यहाँ पर लिखा है कि syllabus of lecturer government inter college screening exam, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा स्क्रीनिंग एग्जाम, तो एक तो ये है फर्स्ट। दूसरा यहाँ पर लिखा है syllabus of government inter college subject wise written exam objective, ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे और ये जो है आपका सब्जेक्ट वाइज विषयवार होगा दो, तो दोनों जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। अब बात करेंगे कि यहाँ पर जो है दोनों ही यूजफुल होंगे या नहीं होंगे, क्या यहाँ पर जो पेपर एक हो है दो है, तो ये बात हम करेंगे। और जिसको यहाँ पर नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि नोटिफिकेशन है तो नहीं वेबसाइट पर, फेक तो नहीं है, ऐसा कुछ कह रहे थे, तो उनको बता दो कि यहाँ पर आपको जाना है रिसेंटली अपडेट्स में। तो रिसेंट अपडेट में आपको यहाँ पर मोर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो पहले पहला वाला जो न्यू अपडेट है यहाँ पर जस्ट हो रखा है ये भी। तो राजकीय महाविद्यालय में जो असिस्टेंट प्रोफेसर है राजनीतिक शास्त्र के साक्षात्कार के हेतु यहाँ पर विज्ञापन जारी कर रखा है। साक्षात्कार विज्ञापन और इसमें जो आपके अभिलेख जमा करने की सूची है वो भी दिया हुआ है, तो ये भी आप चेक कर सकते हैं अगर आपका असिस्टेंट प्रोफेसर वाला है तो। दूसरा चीज़ आपको यहाँ पर जो है मिल जाएगा प्रवक्ता का। और तीसरा चीज़ जो है आपको यहाँ पर देख सकते हैं प्रवक्ता संवर्ग के जो है आपको सामान्य और महिला शाखा के लिए आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तो रहेगी आपके ठीक है नोटिफिकेशन के बाद। अब चलते हैं कि हम यहाँ पर एक पुराना आपको एक चीज़ दिखाते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए। तो इसे देख के भी लोग काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है। ये जो है आपके दिसंबर 2019 में रिलीज़ किया हुआ है ऑफिशियल नोटिफिकेशन था, जो कि आयोग ने यहाँ पर कहा गया था कि विषयवार लिखित परीक्षा विषयवार लिखित परीक्षा आयोजित कर अभ्यर्थी की जो है प्रवीणता क्रम में, जैसा कि लिखित परीक्षा में प्रत्येक अभ्यर्थी द्वारा यहाँ पर अंक जो है प्रकट हो और विषयवार जो है सूची तैयार करेंगे, ऐसा यहाँ पर लिखा गया था। ऐसा नोटिफिकेशन में भी लिखा गया। यदि दो या दो से अधिक अभ्यर्थी हो उनके बराबर अंक हो तो उनके जो है नाम से जो है यहाँ पर उनकी सामान्य उपयुक्तता के आधार पर जो है योग्य क्रम में रखा जाएगा, ऐसा यहाँ पर कहा गया था। और यहाँ पर ये भी लिखा है कि सूची में नामों की संख्या रिक्तियों की संख्या से अधिक किंतु 25 प्रतिशत से अनाधिक होगी। तो यहाँ पर जो सूची में है नामों की संख्या जो है रिक्तियों की संख्या से 25 परसेंट ज़्यादा होगी। तो आयोग जो है सूचित नियुक्ति जो प्राधिकारी है उसको यहाँ पर अग्रसित करके लिखित परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की संख्या अधिक होने पर आयोग द्वारा स्क्रीनिंग परीक्षा जो है आयोजित की जा सकती है। स्क्रीनिंग परीक्षा के उपरांत विषयवार लिखित परीक्षा जो है आयोजित की जाएगी, यानी कि आपकी जो है पहले स्क्रीनिंग होगी, उसके बाद दूसरा जो है आपका यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज होगा। ये साफ साफ लिखा गया था दिसंबर 2019 के नोटिफिकेशन में। लेकिन आपको बता दूं कि अगर ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं तो बिल्कुल स्क्रीनिंग होगी, ऐसा यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। लेकिन अब बात करें इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, कहीं से भी अगर इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखोगे तो सिर्फ यहाँ पर जो यहाँ पर कहा गया है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा यहाँ पे सॉरी उत्तराखंड विशेष अधीनस्थ शिक्षा के यहाँ पर जो है सेवा नियम में जो कि दो हज़ार उन्नीस बीस में लिखा गया है कि केवल विषयवार जो है लिखित परीक्षा होगी आपकी वास्तुनिष्ठ यहाँ पे की जाएगी, ऐसा यहाँ पर कहा गया है। और आपको बता दूँ कि स्क्रीनिंग का कहीं पर भी विवरण नहीं है, हर जगह आप वही देखोगे तो दो तीन जगह जो है ये साफ-साफ कह रखा है कि आपका जो होगा लिखित परीक्षा होगी, ठीक है, विषयवार लिखित परीक्षा होगी, वो भी वास्तुनिष्ठ प्रकार का सिर्फ एक ही चीज़ लिखा गया है। अगर यहाँ पर भर्ती प्रोसेस का अगर आप लोग देखोगे, यहाँ पर भर्ती की प्रक्रिया, कोई भी अगर भर्ती प्रक्रिया होती है, ठीक है, उसका जो प्रोसेस दिया जाता है उसमें टीयर वन में है, टीयर टू में है, इंटरव्यू है या नहीं है, तो इस तरह से दिया होता है। लेकिन इसमें आप लोग देखिए साफ साफ यहाँ पर लिखा गया है कि लिखित परीक्षा के प्रत्येक अभ्यर्थी द्वारा जो है प्राप्त अंकों से प्रकट हो विषयवार सूची यहाँ पर तैयार करेंगे, दो या दो से अधिक, जो कि यहाँ पर भी वही लिखा गया है। और इसमें जो है लिखा गया है आयोग सूची नियुक्ति प्राधिकारी को जो है अग्रसित करेगा। ये सिर्फ जो है रिटन एग्जाम को लिखा गया है, यहाँ पर स्क्रीनिंग का कोई भी ऑप्शन नहीं है। जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले दिखाया था, ये भी सेम उसी तरह से लिखा गया है, लेकिन इसमें जो है आपको देख सकते हैं तो यहाँ पर स्क्रीनिंग का जिक्र किया गया है जो 2019 में छापा गया नोटिफिकेशन यहाँ पर जो है था। लेकिन इस पर जो है कोई भी यहाँ पर देखिए कोई भी जो है ये नहीं कहा गया है कि आपका जो प्रोसेस होगा भर्ती का वो आपका यहाँ पर स्क्रीनिंग होगा। तो आप देख सकते हैं हर जगह जो है स्क्रीनिंग का कोई भी विचार नहीं है, सिर्फ ओनली जो है यहाँ पर आपका पेपर होगा तो आपके सब्जेक्ट पेपर पर ही होगा, जो कि आप इस तरह से देख सकते हैं केवल जो है यहाँ पर लिखा गया है विषयवार लिखित परीक्षा होगी। तो इससे क्लियर हो जाता है कि सिर्फ आपका एक ही पेपर होगा, वो भी आपका होगा रिटन एग्जाम, वो भी आपका विषयवार, तो एक ही पेपर होगा आपका, दो पेपर नहीं होंगे। अकॉर्डिंग टू नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग मैं ये बता रहा हूँ। इन फ्यूचर अगर चेंज होता है, हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो कन्फ्यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, कि दो भी पेपर होंगे, दो दो सिलेबस दे रखे हैं। हो सकता है जो ये नोटिफिकेशन छापा गया हो, आयोग ने बाई मिस्टेक गलती से छप गया हो, ऐसा भी हो सकता है। अगर ये बाई मिस्टेक एक ही पेपर का छपा हुआ होता तो ये एक दो दिन के बाद जो है एक फिर से जो है संशोधित कर दिया जाएगा यूके पीएससी के द्वारा, तो आपको बता दिया जाएगा। फिलहाल अकॉर्डिंग टू नोटिफिकेशन आपको सिर्फ एक ही पेपर की तैयारी करनी है, एक ही पेपर यहाँ पर होगा, ठीक है, और दूसरा पेपर नहीं होगा, यानी कि जो आपका फर्स्ट वाला पेपर है स्क्रीनिंग वाला वो नहीं होगा, सिर्फ आपका जो है एक ही होगा, वो भी सब्जेक्ट वाइज पेपर होगा। ये साफ साफ यहाँ पर लिखा गया है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हर चीज़ जो है क्लियर लिखी गई है। कहीं पर भी आप देखोगे स्क्रीनिंग का कोई भी जिक्र नहीं कर रखा है इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पे जो है बाई मिस्टेक क्या पता यूके पीएससी की से गलती हो सकती हो कि ये स्क्रीनिंग का भूल गया हो, ठीक है। जितना हमें पता है कि यहाँ पे स्क्रीनिंग का कोई भी जिक्र नहीं कर रखा है, तो एक ही पेपर यहाँ पे माना जाएगा जब तक कि आयोग चेंज ना कर दें। अगर आयोग चेंज करता है कुछ दिन के बाद तो हम आपको अपडेट कर देंगे। फिलहाल जो है आपका एक ही पेपर होगा, वो भी आपका सब्जेक्ट वाइज पेपर होगा, ठीक है, जो नोटिफिकेशन अभी निकला हुआ है, ठीक है। आई होप अब कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा आपका। हाँ, कई लोग जो है इसकी योग्यता की बात करें, योग्यता आपके पास जो है ग्रेजुएशन होनी चाहिए उस सब्जेक्ट में, और साथ में जो है आपका बीएड कंप्लीट होना चाहिए। एक ग्यारह तक जो है आपके पास बीएड कंप्लीट है, अगर इसका रिजल्ट आ चुका है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, उससे पहले नहीं होगा, ये कहा गया है साफ-साफ, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है।